आज है 24th मार्ज 2020 आज मैं आपके साथ अपने लेमन प्लांट के बारे में कुछ बाते शेयर करूंगी यह मेरा लेमन प्लांट बहुत ही पुराना है यह 7-8 यह से लगा हुआ है पर इसमें कोई भी फ्लावरिंग नहीं हो रही थी पर लास्ट यह से इसमें फ्लाज आने शुरू हुए और दो तीन नीबू भी आए यह देखिए इसके हर पार्ट में हमको सीडलिंग दिख रही है और आप यह देख सकते हैं यहाँ पर एक छूटा सा लेमन भी आ रहा है मैंने कुछ खास नहीं किया बस मैंने इसको इसको टाइम देना शुरू कर दिय समय समय पर इसको खात देना पानी बहुत मात्रा में देना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से इसकी ग्रोथ अच्छी होने लगी और इसी पर मेरी एक छोटी सी करेले की बेल भी है यह देखिए आप देख सकते हैं कि इसमें करेले आने भी शुरू हो गया बर दोनों अलग अलग है डिस्टेंस पर हैं जिसकी वज़े से दोनों की ग्रोथ में कोई भी इफेक्ट नहीं पढ़ रहा है थैंक यू